प्यारे बच्चों नमस्कार, मैं उदित आप सभी का स्वागत करता हूं इस प्लेटफॉर्म Online Study Point पर। साथियों, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 स्टार्ट हो चुका है और एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आने वाले एग्जाम्स में इस टॉपिक से आपको ज़रूर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, जैसे एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, पुलिस हो गया, टीचर एग्जाम हो गया, या फिर किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो। पहले हम इस पूरे क्वेश्चन डिटेल देखने वाले हैं, फिर इसके बाद हम इसका पूरा कंप्लीट एमसीक्यू देखने वाले हैं। इस तरीके से कंप्लीट हम यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू देखेंगे, पूरे फोटो के साथ देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑल एग्जाम्स के लिए, यकीन मानिए अगर आप इस पूरा वीडियो को देख लेते हैं तो आपका यहाँ से एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाता है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये महत्वपूर्ण सेशन। चलिए सबसे पहले देखेंगे ICC ICC T20 world cup जो है ये पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसका आयोजन 2007 से आईसीसी के द्वारा किया जाता रहा है। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है और आईसीसी इस क्रिकेट वर्ल्ड कप को आयोजित करता है। तो आईसीसी के बारे में हम सारे इन्फॉर्मेशन जानने वाले हैं। आईसीसी का फुल फॉर्म एग्जाम में कई बार डायरेक्ट पूछा जाता है। फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। ये आईसीसी का आप लोगो देख सकते हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का। इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 जून 1909 को इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय पूछा जाता है तो इसका मुख्यालय दुबई में है, जो कि यूएई में आता है, यानी संयुक्त अरब अमीरात में। टोटल इसमें किन, कितने सदस्य देश हैं? टोटल 108 सदस्य देश हैं। इसके वर्तमान चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले हैं, जो कि ये वर्तमान में न्यूजीलैंड के हैं। और सीईओ कौन है? तो वर्तमान सीईओ जियोफ एलार्डिस, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। तो आईसीसी से रिलेटेड ये सारे फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। अब देखिए ICC men's T twenty world cup का, इससे रिलेटेड ये कौन सा संस्करण है ये? तो नौवां संस्करण है ये। कुल कितने टीमें इसमें भाग लेंगी? टोटल 20 टीमें इसमें भाग लेंगी। और मेजबान देश कौन सा, यानी कि ये कहाँ मैच हो रहा है? यूएसए और वेस्ट इंडीज़, इन दोनों जगहों पर हो रहा है। और ऐसा पहली बार है जब यूएसए किसी आईसीसी विश्व कप टूर्नामेंट की मेज़बानी कर रहा है, यानी होस्ट कर रहा है। पहली बार यूएसए आईसीसी वर्ल्ड कप की मेज़बानी कर रहा है। ये कब से कब तक चलेगा? 1 जून से 29 जून 2024 तक ये मैच होने वाले हैं आईसीसी वर्ल्ड कप के। चलिए अब आपको कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट बताता हूँ जो एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। वेस्ट इंडीज़ दूसरी बार टी ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी कर रहा है। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछेगा कि वेस्ट इंडीज़ कितनी बार, ये कौन सी बार जो है कर रहा है, तो दूसरी बार कर रहा है। इससे पहले 2010 में इसकी मेज़बानी कर चुका है, ठीक है। और 2022 टूर्नामेंट में टोटल 16 टीमें पार्टिसिपेट की थी, ठीक है। और यहाँ पर याद रखिएगा, कनाडा और युगांडा ने पहली बार पुरुषों के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किया है। तो कनाडा और युगांडा इसमें पहली बार जो है पार्टिसिपेट कर रही हैं। और संयुक्त राज्य अमेरिका सह मेज़बान होने के कारण पहली बार इसमें भाग ले रहा है, यानी कि मेज़बान जो कंट्री होती है उसको जो है ऑलरेडी इसको मिल जाता है खेलने के लिए, ठीक है।
अब यहाँ पर बीसीसीआई, क्योंकि यहाँ पर भारत भी भाग ले तो भारत की जो पूरी कंट्रोल करता है बीसीसीआई करता है। बीसीसीआई से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन बन सकता है बीसीसीआई की स्थापना कब हुई थी? 1928 में। नेक्स्ट, बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो बीसीसीआई का जो मुख्यालय है वो है वानखेड़े, वानखेड़े मुंबई, ठीक है। वानखेड़े स्टेडियम कहाँ है? मुंबई में है वानखेड़े स्टेडियम। बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऑल एग्जाम्स के लिए, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी, वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं। और बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो board of control for cricket in India. ये आप देख सकते हैं बीसीसीआई का लोगो है, ठीक है, बीसीसीआई। तो यहाँ पर हमने बीसीसीआई से रिलेटेड क्वेश्चन देखे हैं। अब साथियों ICC T20 world cup 2024 में ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। ब्रांड एम्बेसडर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो कौन कौन से ब्रांड एम्बेसडर है? शाहिद अफरीदी हैं, युवराज सिंह है, क्रिस गेल है, उसैन बोल्ट है। शाहिद अफरीदी अफरीदी जो है पाकिस्तान के पूर्व बल्लेबाज हैं, अब तो रिटायरमेंट ले लिया इन्होंने। युवराज सिंह भी टीम इंडिया के पूर्व ऑलराउंडर हैं, इन्होंने रिटायर ले लिया है। Chris Gayle West Indies team के सलामी बल्लेबाज। उसैन बोल्ट ये जो है अलग है, क्रिकेट से अलग हैं, ये एक एथलीट धावक हैं और आठ बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं ये, और दुनिया के सबसे तेज़ धावक हैं। और ये कहाँ के हैं? जमैका के हैं। उसैन बोल्ट यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये फोटो में देखिए, ये उसैन बोल्ट, ये हैं क्रिस गेल, ये हैं युवराज सिंह, ये हैं शाहिद अफरीदी, ठीक है। तो यहाँ पर आप चारों का नाम याद रखिएगा, शाहिद अफरीदी, युवराज सिंह, क्रिस गेल और उसैन बोल्ट। और ये उसैन बोल्ट जमैका के हैं, काफ़ी ज़्यादा जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए, ऑफिशियल सॉन्ग, ऑफिशियल सॉन्ग क्या है इसका? ऑफिशियल जो एंथम है इस बार वर्ल्ड कप का, out of in the world. क्या है? Out of in the world. आपको बता दें क्रिकेट के इतिहास में t20 world cup का नौवां संस्करण सबसे बड़ा टूर्नामेंट होगा, जिसमें 20 टीमें और 9 सिटीज और 55 मैच टोटल खेले जाएंगे। इसमें उद्घाटन मैच यानी पहला मैच जो है 1 जून 2024 को उद्घाटन मैच यूएसए और कनाडा के बीच खेला गया और यूएसए टेक्सास के डलास शहर के ग्रैंड पेरी स्टेडियम में खेला गया है। तो पहला मैच यूएसए और कनाडा की टीम के बीच खेला गया है और ग्रैंड पेरी स्टेडियम में खेला गया। चलिए, और आईसीसी पुरुष t20 world cup 2024 के 2022 का जो हुआ था उसमें आठवें संस्करण का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया था। यह खिताब इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हराकर अपने नाम किया था। तो आपसे लास्ट वाला भी पूछा जा सकता है, 2022 वाला भी एग्जाम में। 2022 का विजेता था इंग्लैंड और पाकिस्तान को हराया था और यह ऑस्ट्रेलिया में खेला गया था। आठवां संस्करण था, इस बार का नौवां संस्करण है। अब हम सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ से आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, पुरुष t20 world cup 2024 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो ये जो है किया जा रहा है कहाँ पर? यूएसए और वेस्ट इंडीज़। तो यानी इसका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा, यूएसए और वेस्ट इंडीज़, ठीक है। चलिए अगला, और यूएसए की बात हो रही है तो यूएसए की राजधानी क्या हो जाती है? वाशिंगटन डीसी है। यहाँ पर डीसी का फुल फॉर्म होता है आपका district of Columbia. District of Columbia जो है इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। स्वतंत्रता दिवस संयुक्त राज्य अमेरिका का 4 जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है।
जैसे भारत का स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाया जाता है, इसी तरह अमेरिका भी जो है गुलाम रहा, इसका स्वतंत्रता दिवस 4 जुलाई को मनाया जाता है। मुद्रा यहाँ की यूएसए डॉलर है और जो बिडेन जो है यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट हैं, 20 जनवरी 2021 से यहाँ के प्रेसिडेंट हैं ये। तो अमेरिका के बारे में इतने फैक्ट देखिए और ये मैप में देखिए ये है अमेरिका, ठीक है। चलिए, और वेस्ट इंडीज़ के बारे में आपको बता दें कि वेस्ट इंडीज़ कोई कंट्री नहीं है, ये कई देशों का एक छोटे छोटे स्वतंत्र देशों का एक समूह है जिसको कि संयुक्त रूप से संयुक्त वेस्ट इंडीज़ कहा जाता है। नेक्स्ट है, नौवें पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का उद्घाटन मैच किस स्टेडियम में खेला गया है? तो नौवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ये किस स्टेडियम में खेला गया? तो Grand Prairie stadium Dallas Texas America में जो है ये मैच खेला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में डिटेल में देखते हैं तो स्थानीय समय अनुसार एक जून को, भारतीय समय अनुसार लेकिन दो जून होगा, नौवां men's T twenty world cup का उद्घाटन मैच अमेरिका और कनाडा के बीच खेला गया। चूंकि यहाँ पर टाइम का अंतर होता है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जो तिथि रेखा उसके अनुसार यहाँ पर अंतर पड़ता है, इसलिए भारतीय समय अनुसार दो जून हो जाएगा, लेकिन वहाँ के समय अनुसार एक जून। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2024 पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का कौन सा संस्करण खेला जा रहा है? तो ये कौन सा संस्करण खेला जा रहा है? ये हो जाएगा नौवां संस्करण, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। ये 2020 में 2024 में पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का कौन सा संस्करण है? नौवां संस्करण है। नेक्स्ट देखिए, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 कब से कब तक आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया है आपका एक जून से दो उनतीस जून 2024 तक आयोजित किया जा रहा है, अभी किया नहीं गया है, आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक जून से उनतीस जून तक ये मैच खेला जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, ICC T twenty world cup 2024 का ऑफिशियल सॉन्ग यानी आधिकारिक गान, ऑफिशियल एंथम जो है वह कौन सा ऑफिशियल एंथम? तो ऑफिशियल एंथम क्या हो जाएगा इसका? आउट ऑफ दिस वर्ल्ड. तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा, आउट ऑफ दिस वर्ल्ड 2024 T twenty world cup का ऑफिशियल एंथम है, ठीक है। इसके सिंगर पूछ लेगा तो इसका सिंगर, सिंगर है सीन पॉल और सीन पॉल और केस, ये हैं इसके सिंगर। तो ICC T twenty world cup 2024 का ऑफिशियल एंथम है आउट ऑफ दिस वर्ल्ड. अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय क्रिकेटर को नौवां आईसीसी पुरुष T twenty cricket world cup 2024 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो भारत के पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी युवराज सिंह को जो है इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। लेकिन ध्यान रहे आपको, इसके अलावा क्रिस गेल को, ठीक है, इसके अलावा आपके शाहिद अफरीदी जो कि शाहिद अफरीदी जो कि पाकिस्तान के हैं, इसके अलावा उसैन बोल्ट, उसैन बोल्ट का भी नाम है आपको याद रखना है, उसैन बोल्ट को भी जो है बनाया गया है, जो कि कहाँ के हैं? जमैका के हैं, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट भी आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। तो युवराज सिंह इसमें शामिल हैं भारत के, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर को नौवें आईसीसी पुरुष T twenty cricket world cup 2024 का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये है शाहिद अफरीदी, फोटो में देखिए ये हैं शाहिद अफरीदी, ठीक है। चलिए, इनको लाला के नाम से भी जाना जाता है पाकिस्तान में।
हाँ, तो यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर हमने आपको बताया कि शाहिद अफरीदी हैं पाकिस्तान के बल्लेबाज, युवराज सिंह जो कि टीम इंडिया के पूर्व ऑलराउंडर हैं, क्रिस गेल वेस्ट इंडीज के सलामी बल्लेबाज, उसैन बोल्ट ये थोड़ा हटके हैं क्योंकि ये धावक हैं और आठ बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट और दुनिया के सबसे तेज़ धावक हैं ये, और जमैका के हैं, ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नौवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में कितनी टीमों ने हिस्सा लिया है? तो सही जवाब हो जाएगा इसमें टोटल 20 टीमें खेल रही हैं इस बार, ये सर्वाधिक टीमें खेल रही हैं अभी तक का, तो टोटल इसमें 20 टीमें जो है पार्टिसिपेट कर रही हैं, ठीक है। तो ICC T20 world cup में 20 टीमें खेल रही हैं 2024 में, ठीक है। अब देखिए जो नौवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, इसमें कुल 20 टीमों ने हिस्सा लिया है। इन्हें चार ग्रुप में जो है बांटा गया है और प्रत्येक ग्रुप में पाँच देश शामिल हैं। जैसे कि ग्रुप ए में है कनाडा, भारत, पाकिस्तान, यूएसए और आयरलैंड। तो ग्रुप ए में है अपना भारत भी और जो है पाकिस्तान, जो कि सबसे कट्टर हमारे साथ जो है मुकाबला होता है, मज़ा आता है। ग्रुप बी में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, नमीबिया और ओमान है। ग्रुप सी में Afghanistan, New Zealand, Papua New Guinea, Uganda और वेस्ट इंडीज़ है। और ग्रुप डी की बात की जाए तो बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, नीदरलैंड और दक्षिण अफ्रीका शामिल है। तो चार ग्रुप के हमने बीस खिलाड़ी, पूरे बीस टीम हमने देख ली है यहाँ पर, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में कुल कितने मैच खेले गए, यानी खेले जाएंगे टोटल, टोटल कितने मैच खेले जाएंगे अभी? तो इसमें खेले जाने हैं टोटल 55 मैच खेले जाने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 में कौन सा देश पहली बार भाग ले रहा है? पहली बार कौन सा देश इसमें भाग ले रहा है? तो यहाँ पर देखिए युगांडा हो गया, यूएसए हो गया और कनाडा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ये सभी देश इस वर्ल्ड कप में, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पहली बार भाग ले रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूएसए और वेस्टइंडीज़ के कुल कितने शहरों में पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का आयोजन किया जा रहा है? तो ये जो यूएसए में होगा और वेस्टइंडीज़ में टोटल कितने शहरों में होगा ये? तो टोटल शहर हो जाएंगे नौ, नौ शहरों में जो है ये आयोजन किया जा रहा है। अब नौ शहर कौन कौन से हैं ये देखिए, यूएसए के कुल तीन शहर हो जाएंगे, न्यूयॉर्क, टेक्सास और फ्लोरिडा, इनमें हो गए। और वेस्टइंडीज़ समूह के कुल छः शहर Antigua, Saint Lucia, Saint Vincent, Barbados, Trinidad और गुयाना, इन शहरों में जो है वेस्टइंडीज़ के खेला जाएगा। तो यूएसए और वेस्टइंडीज़ इन, इन दोनों कंट्रीज़ के नौ शहरों में टोटल आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, कौन सा शहर नौवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का मेजबानी नहीं है? तो मेजबान नहीं है कौन? वाशिंगटन डीसी में। यहाँ की जो यूएसए की राजधानी क्या है, यहाँ की कैपिटल क्या है साथियों? तो यूएसए की जो राजधानी हो जाएगी वो हो जाएगी वाशिंगटन डीसी। और डीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? डीसी का फुल फॉर्म होता है आपका district of Columbia. District of Columbia जो है डीसी का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो ये आपको सारे पॉइंट जो है ये भी याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, ICC T twenty world cup का आयोजन कितने वर्ष के अंतराल से किया जाता है, यानी प्रति कितने वर्षों में इसका आयोजन होता है? तो प्रति दो साल में इसका आयोजन किया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दसवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो भारत और श्रीलंका के बीच में किया जाएगा। जो अगला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2026 का, इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो भारत और श्रीलंका में संयुक्त रूप से किया जाएगा। तो 2026 वाला भी याद रखेंगे, चूंकि अभी 2024 का आपका कहाँ कहाँ हो रहा है, यूएसए और कहाँ हो रहा है, वेस्ट इंडीज। और 2026 वाला आपको जरूर याद रखना है, ये हो रहा है भारत और श्रीलंका के, भारत और श्रीलंका में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICC men's T twenty world cup 2024 में भारत ने अपना पहला मैच किस टीम के खिलाफ खेला? तो सही उत्तर हो जाएगा आयरलैंड, ठीक है। तो ICC men's T twenty world cup 2024 में भारत ने अपना पहला मैच किस टीम के खिलाफ खेलेगा? आयरलैंड के खिलाफ खेलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ICC men's T twenty world cup 2024 में भारत बनाम पाकिस्तान का मुकाबला कब किया जाएगा? काफ़ी हॉट मैच होगा, काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला होगा। तो 9 जून की तारीख याद रखिएगा, आने वाले 9 जून में भारत और पाकिस्तान का मुकाबला जो है होने वाला है, काफ़ी मज़ा आने वाला है। देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में, ठीक है। तो 9 जून को ये मुकाबला न्यूयॉर्क के नसाउ काउंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाने वाला है। भारत वर्सेस पाकिस्तान का मुकाबला कहाँ पर होगा? Nassau county international cricket stadium में 9 जून को। नौवां पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भारतीय टीम के कप्तान कौन है? तो इस बार भारतीय टीम के कप्तान कौन है? रोहित शर्मा है, ठीक है। रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए कप्तान बनाया गया। अब देखिए यहाँ पर पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में शामिल 20 टीमों के कप्तान, पूरे 20 टीम जो हैं पहले देख लेंगे उनके कप्तान, पूरा ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो भारत के हैं रोहित शर्मा, पाकिस्तान के कप्तान कौन है? बाबर आजम है। अफगानिस्तान के कप्तान है राशिद खान, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान है मिचेल मार्श, बांग्लादेश के हैं नजमुल हुसैन शांतो, इंग्लैंड के हैं जोस बटलर, श्रीलंका के हैं वानिंदु हसरंगा, युगांडा के हैं ब्रायन मसावा और यूएसए के हैं मोनांक पटेल, वेस्टइंडीज के हैं रोवमन पावेल, नेपाल के हैं रोहित पौडेल, नीदरलैंड के कप्तान कौन है? स्कॉट एडवर्ड्स, ओमान के हैं आकिब इलियास, पापुआ न्यू गिनी के हैं असादुल्लाह वाला, स्कॉटलैंड के हैं रिची वेरिंगटन, साउथ अफ्रीका के हैं एडेन मार्करम, न्यूजीलैंड के हैं केन विलियमसन, नामीबिया के हैं गेरार्ड इरास्मस। तो ये हमने 20 टीम देखी और इनके पूरे कैप्टन भी देखे और पूरे आपकी 20 टीम भी याद हो गई कि 20 टीमें कौन-कौन सी है, ठीक है। और अगली देखिए कनाडा है साद जफर, आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग, कनाडा के साद जफर, आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग। तो अब कंप्लीट हो गई आपकी टोटल 20 टीम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भारतीय टीम के हेड कोच कौन है? तो भारतीय टीम के कप्तान है राहुल द्रविड़, ठीक है। राहुल द्रविड़ जो है भारतीय टीम के कप्तान है पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए। सॉरी ये हेड कोच है, मैं कप्तान बोल रहा हूँ गलती से, इसके हेड कोच हैं राहुल द्रविड़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है?
उत्तर हो जाएगा आईसीसी, यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जो है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है? ICC, international cricket council. ICC के बारे में देखिए सारे फैक्ट। इसका full form international cricket council होता है। स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। मुख्यालय है दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में। कुल कितने देश इसके मेंबर हैं? 108। चेयरमैन कौन है? आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। सीईओ हैं जियोफ एलार्डिस, ऑस्ट्रेलिया के हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, पहला ICC men's T twenty world cup किस वर्ष खेला गया था? तो ये खेला गया था 2007 में। पहली बार ICC men's T twenty world cup किस वर्ष खेला गया? 2007 में। और 2007 में जो पहला वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भारत विजेता बनी थी साथियों। भारत ने जीता था किसको हराकर? पाकिस्तान को हरा दिया था। पाकिस्तान को हराकर भारत पहली बार वर्ल्ड कप जीत लिया था। ठीक है, चलिए 2007 का कहाँ पर हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में हुआ था और विजेता थी भारत, उपविजेता पाकिस्तान। 2009 का हुआ इंग्लैंड में, विजेता थी पाकिस्तान। 2010 का वेस्टइंडीज में हुआ, विजेता हुई इंग्लैंड। और 2012 का श्रीलंका में हुआ, विजेता थी वेस्टइंडीज। 2014 का बांग्लादेश में, विजेता थी श्रीलंका। 2016 का भारत में हुआ था, विजेता थी वेस्टइंडीज। 2021 का संयुक्त अरब अमीरात में, ओमान में और ऑस्ट्रेलिया विजेता था। और 2022 का ऑस्ट्रेलिया में हुआ, विजेता इंग्लैंड थी, उपविजेता पाकिस्तान थी। ठीक है, चलिए तो ये सारे पॉइंट जो हैं आपको ज़रूर याद रखने हैं। नेक्स्ट देखिएगा, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीता था? तो 2022 का जो है इंग्लैंड ने जीता था, आप सबको पता है, पाकिस्तान को हराकर। नेक्स्ट है, पहला आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 किस देश की टीम ने जीता? तो पहला आईसीसी वर्ल्ड कप जो 2007 में खेला गया था, भारत ने पाकिस्तान को हराकर जीता था। और ये मुकाबला कहाँ हुआ था? ये हमने आपको बताया, जो मुकाबला है दक्षिण अफ्रीका में हुआ था पहली बार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फर्स्ट संस्करण का आयोजन किस देश में किया गया था? तो इसका उत्तर आपको पता होगा, दक्षिण अफ्रीका में पहली बार जो 2007 में खेला गया था, कहाँ आयोजन हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में। नेक्स्ट देखिए, ICC men's T twenty world cup की सबसे सफल टीम कौन सी है? सबसे सफल टीम है वेस्ट इंडीज और श्रीलंका जो है ये सबसे सफल टीम है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो है जीता है वेस्ट इंडीज इंग्लैंड ने। नेक्स्ट देखिए, ICC T twenty world cup में सबसे अधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो विराट कोहली के नाम है सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड। ठीक है, ये फोटो में देखिए विराट कोहली, और विराट कोहली ने टोटल सात हज़ार ओ सॉरी चार हज़ार सैंतीस रन के साथ टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में अग्रणी रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। अगला देखिए, ICC T twenty world cup में सबसे अधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड किसके नाम है? सबसे अधिक जो विकेट लिया है वो है Tim Southee. Tim Southee West Indies के प्लेयर हैं और इन्होंने टोटल एक सौ सत्तावन विकेट के साथ टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, आई नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का मेजबान देश कौन सा है? तो ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश में नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 मेजबानी करने वाला है महिलाओं का, ठीक है। तो ये थे हमारे टोटल सत्ताईस क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। इसका पीडीएफ फाइल जो है आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन पर। प्ले स्टोर में जाइए, online study point search करिए, एप्लीकेशन को ये फ्री पीडीएफ वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पेड पीडीएफ मिल जाएगी हमारी सारे सब्जेक्ट की। इसके अलावा आपको हमारा ईयरली करंट अफेयर्स मिल जाएगा। लिंक सबका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ईयरली करंट अफेयर्स ले सकते हैं। साइंस की पीडीएफ है, सभी का लिंक हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, पेड पीडीएफ भी है यहाँ पर एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन पर आपको सारी क्लास की पीडीएफ मिल जाती है, तो जाके जल्दी से डाउनलोड करिएगा। और आप अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्लास कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है साथियों। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरह ट्रेंडिंग टॉपिक के लिए। Thank you so much.